और अभी पता चल रहा है कि जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का जो विज़िट जो जुलाई में एक्सपेक्टेड था वो ऑलमोस्ट कैंसिल हो गया है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान चाहता था कि जिस तरह इंग्लैंड ने, UK ने, यूनाइटेड किंगडम ने इंडिया के साथ 10 साल का रोड मैप तैयार किया है, 10 इयर्स रोड मैप तैयार किया है, उसी तरह का पाकिस्तान के साथ भी 10 इयर्स रोड मैप तैयार करें। लेकिन UK ने भी उनको लिफ्ट नहीं करवाई। और आप हर जगह जाके भारत का मुकाबला तो नहीं कर सकते और हमें इस बोगी से बाहर निकल आना चाहिए।
भारतीय वज़ीर आज़म फ़ोन नहीं उठाते हैं, अमेरिकन सदर इनको फ़ोन नहीं करते हैं, बरतानवी जो इस वक्त सदर हैं, जो सरबराह हैं, वो आप आपको आपको आपकी बात नहीं मानते हैं।
बरतानिया ने सिर्फ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को एक क्रिकेट मैच और टेन डाउनिंग स्ट्रीट में एक मीटिंग की ऑफ़र से ज़्यादा कुछ नहीं दिया।
नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। hindustan special में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक बार फिर पाकिस्तान को इंटरनेशनल फजीहत का सामना करना पड़ रहा है। हुआ कुछ यूं कि पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जुलाई में ब्रिटेन के दौरे पर जाना था। दौरे से पहले ही इमरान खान ने ब्रिटेन से ये मांग की कि पाकिस्तान के साथ भी वही 10 साल की डील की जाए जो ब्रिटेन ने भारत के साथ की है, लेकिन British prime minister Boris Johnson ने इससे साफ इनकार कर दिया और दो टूक जवाब में इमरान खान को कहा कि वो आना चाहते हैं तो आए, वरना उनकी मर्जी। हालांकि पाकिस्तान ने विजिट कैंसिल होने का कारण आंतरिक सुरक्षा को बताया, लेकिन मीडिया रिपोर्ट में यह साफ हो रहा है कि भारत जैसी 10 साल की डील की नामंजूरी से यह दौरा कैंसिल हुआ। pakistani media इमरान खान के इस दौरे के ना होने से काफी परेशान दिखाई दे रहा है।
आ, मैं शुरू से एक चीज़ का बड़ा हामी रहा इमरान खान साहब के हवाले से। मैं जो कहता था कि उनको ग्लोबली ट्रैवल करना चाहिए, उनको यूरोप जाना चाहिए, उनको इंग्लैंड जाना चाहिए। और अभी पता चल रहा है कि जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का जो विज़िट जो जुलाई में एक्सपेक्टेड था वो ऑलमोस्ट कैंसिल हो गया है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान चाहता था कि जिस तरह इंग्लैंड ने, UK ने, यूनाइटेड किंगडम ने इंडिया के साथ 10 साल का रोड मैप तैयार किया है, 10 इयर्स रोड मैप तैयार किया है, उसी तरह का पाकिस्तान के साथ भी 10 इयर्स रोड मैप तैयार करें। लेकिन जो इंग्लैंड की सरकार है वो ये चाहती है कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म आएँ और क्योंकि इमरान खान साहब क्रिकेट के बड़े स्टार रहे हैं तो वो आएँ और उनको क्रिकेट मैच दिखाया जाए यहाँ पे और घुमाया फिराया जाए और वो बस वापस चले जाएं। लेकिन इमरान खान साहब और उनकी सरकार का कहना यह है कि अगर हमने क्रिकेट मैच खेलने आए और देखा और आ, कोई लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट ना किए, कोई पीपल टू पीपल कनेक्शंस ना बढ़ाए, कोई क्लाइमेट चेंज के ऊपर बात ना की, हेल्थ के ऊपर, ट्रेड, इमिग्रेशन, कल्चर, बहुत सारे हमारे UK के साथ जो एक्सचेंजेस हैं, तो ऑब्वियसली उसका नुकसान होगा इमरान खान को। अब इमरान खान ने अपनी पूरे तीन साल टेन्योर में ऑलमोस्ट कोई यूरोप का ट्रिप नहीं किया। आई थिंक सिवाय एक ट्रिप जो कि उन्होंने डेवोस में किया था, उसके अलावा उनका कोई ट्रिप नहीं है और UK ने भी उनको लिफ्ट नहीं करवाई। और उसके लिफ्ट ना करवाने के कुछ वजूहात हैं ऑब्वियसली, अब वो तो कोई नहीं बताएगा। अब इमरान खान साहब क्योंकि मशहूर हैं कि ये दुनिया के जिस लीडर से भी बात करें ये इस्लामोफोबिया की बात करते हैं, तो शायद उनको ये एहसास नहीं होगा इमरान खान साहब को, लेकिन ये चीज़ उनको अनॉय तो करती है। और आप हर जगह जाके भारत का मुकाबला तो नहीं कर सकते और हमें इस बोगी से बाहर निकल आना चाहिए कि जी वहाँ पे भी भारत की बात होगी, क्योंकि जी आपने ten years road map India को दिया है तो इस तरह का हमें भी दिया जाए। इंडिया के हालात और हैं, इंडिया ने पिछले बीस साल की पोजीशन और रही है, हमारे पिछले बीस साल की पोजीशन और रही है। हमें दुनिया में प्रॉपरली मेन स्ट्रीम होना है, हमें दुनिया में इंगेज होना है। इंडिया तो ऑलरेडी मेन स्ट्रीम हो चुका है। सो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को बढ़ चढ़ के अगला मुल्क क्या कहता है, क्या नहीं कहता, उनकी क्या अप्रोच है पाकिस्तान के बारे में, उस अप्रोच को चेंज करने की ज़रूरत है। अब इमरान खान साहब की जो शक्ल में एक चीज़ सामने आ रही है वो ज़िद सामने आ रही है। वो ज़िद किस तरह की है कि जब एच बी ओ के कमेंटेटर ने, एंकर ने इंटरव्यू किया इमरान खान साहब का और पूछा कि आप जाएंगे, आपने जो बाइडन से बात की अमेरिका के सदर से, उन्होंने कहा नहीं, अगर उनके पास वक्त होगा तो वो मुझे कॉल कर लेंगे। इसी तरह UK के हवाले से है कि उन्होंने कहा कि UK में जाना तो चाहता हूँ, मुझे उन्होंने बुलाया है, लेकिन वहाँ पे हालात इस तरह के हैं कि मैं शायद जा नहीं पाऊँगा क्योंकि वो मुझे कुछ दे नहीं रहे। देने से मुराद यह है कि बायलैटरल चीज़ें, इससे मुराद ये नहीं कि फाइनेंशियल सपोर्ट, ऑब्वियसली UK हमारी फाइनेंशियल सपोर्ट तो बहुत से हवालों से कर रहे हैं ऑलरेडी, लेकिन इसी तरफ सुनने में आया था कि फ्रांस के वज़ीर आज़म, फ्रांस के सदर एमनुअल मैक्रोन जब इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर बने तो उन्होंने भी कांटेक्ट किया था, लेकिन इमरान खान साहब ने कहा मैं बाद में कॉल करूंगा। जब इन्होंने किया तो उन्होंने उठाया नहीं फ़ोन।
आप ये देखें कि अमेरिकन सदर इमरान खान साहब से जो है वो फ़ोन पे बात ही नहीं करते हैं, फ़ोन कॉल ही नहीं करते हैं। भारतीय वज़ीर आज़म को, ये भी एक बहुत बड़ी तकलीफ़ दह बात है और बड़े अफसोस की बात है कि इमरान खान साहब भारतीय वज़ीर आज़म को फ़ोन करते हैं और भारतीय वज़ीर आज़म जो हैं वो आपको फ़ोन आपका फ़ोन नहीं उठाते। और इससे पहले भारतीय वज़ीर आज़म पाकिस्तान आते हैं मियाँ नवाज शरीफ साहब के दौर में, और जनाब वो उस जगह पर जाते हैं और एक्सेप्ट करते हैं मीनार पाकिस्तान पे और घर तक पहुंचते हैं। लेकिन यहाँ भारतीय वज़ीर आज़म जो हैं वो आपके इमरान खान साहब उनको बार बार फ़ोन करते हैं लेकिन वो फ़ोन नहीं उठाते हैं। तो भारतीय वज़ीर आज़म फ़ोन नहीं उठाते हैं, अमेरिकन सदर इनको फ़ोन नहीं करते हैं, बरतानवी जो इस वक्त सदर हैं, जो सरबराह हैं, वो आप आपको आपको आपकी बात नहीं मानते हैं। सुनने में आया है कि इमरान खान साहब ने अपना दौरा मुलतवी कर दिया है और दौरा मुलतवी करने की जो बात सामने आ रही है वो ये आ रही है कि मेन एजेंडे में सिर्फ थोड़ी सी मुलाकात थी और वो कोई क्रिकेट मैच था और किसी जगह हेलो हाय थी, बाकी कुछ नहीं था, किसी मेन एजेंडे में कोई चीज़ शामिल नहीं थी। और बरतानवी वज़ीर आज़म या बरतानवी जो सरबराह हैं वो इनकी बात नहीं मानते हैं। चीन के सदर चीन के सदर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान पे अब एतमाद नहीं करते। तुर्की और मलेशिया के सदर अब अहमियत नहीं देते। और।
पाकिस्तान की तरफ से बरतानिया को एक 10 साल का रोड मैप प्रेजेंट करने की कोशिश की जा रही थी जिसके अंदर बहुत ज़्यादा मैटर्स डिस्कस होने थे और कोई ट्रेड एग्रीमेंट्स भी साइन होने थे और इससे एक सिमिलर एग्रीमेंट अभी इंडिया का साइन हुआ है। तो पाकिस्तानी हुकूमत और फ़ॉरेन ऑफिस की ये कोशिश थी कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के इस दौरे में पाकिस्तान और बरतानिया के ताल्लुकात में बहुत इजाफ़ा होगा। मगर ज़राए का ये दावा है कि बरतानिया ने सिर्फ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को एक क्रिकेट मैच और टेन डाउनिंग स्ट्रीट में एक मीटिंग की ऑफ़र से ज़्यादा कुछ नहीं दिया। बरतानिया के दौरे की जो कि ज़राए के मुताबिक कैंसिल हो चुका है और इसके पीछे कई वजूहात हैं कि ये जो ट्रिप एट्थ से टेंथ जुलाई तक प्लान था और ये भी प्लान किया गया था कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और बरतानिया के वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन इकट्ठे क्रिकेट मैच भी देखेंगे और क्रिकेट को डिप्लोमेसी के लिए इस्तेमाल करेंगे। ये पूरा प्लान फेल कर गया।